हेलो अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। अल्लाह का शुक्र है हम सब भी अच्छे हैं और आप सबके लिए भी दुआ करते हैं। अल्लाह ताला आप सबको भी खुश रखे। आमीन सुम्मा आमीन। <laughs> रो नहीं रही हूँ बस ऐसे ही। तो ट्राईपोड यहाँ लेके आ गई हूँ सेट करूँगी और फिर आप लोग को दिखाऊँगी कि हम लोग क्या क्या तैयारी कर रहे हैं। बस ये चटनी जो भी पिस के बाहर से आई दिखाई थी इससे पहले भी और ये सब चीज़ें हैं प्रिपरेशन चालू है। टाइम तीन बज रहा है तीन बजे ही आज किचन में आ गई थी। और यहाँ भी कुछ कुछ तैयारी करके रख ली हूँ। ये बड़ा का सामान बनाना था, ये प्याज वगैरह कटिंग की थी और यहाँ पे डबल कढ़ाई चढ़ी है। आज दो तरीके की कलेजी बनाऊँगी और दोनों तरह की कलेजी आप लोग के साथ शेयर करूँगी कि किस तरीके से बनती है। रमज़ान के लिए मैं पहले भी वीडियो डाल चुकी हूँ कि आप लोग को कैसा, क्या चीज़ देखना है स्पेशली रमज़ान से रिलेटेड तो आप लोग मुझे कमेंट करिए तो फिर मैं वही चीज़ आप लोग के सामने लेकर आऊँगी। तो आइए पहले प्रिपरेशन करते हैं और आप लोग को दिखाते हैं कि क्या क्या बना।
सबसे पहले मैंने आप लोग को पहले भी वीडियो में दिखा चुका था कि मैंने चावल भिंगा के रखा था, दाल भिंगा के रखा था और चना भिंगा के रखा था। तो मैं सब चीज़ को अच्छे तरीके से धुल ली हूँ और मैं दाल का यूज़ मतलब उड़द दाल का यूज़ छिलका वाला ही करती हूँ क्योंकि मुझे जो छिलका वाला उड़द दाल है उसके टेस्ट में और बिना छिलका वाले के उड़द दाल में दोनों में थोड़ा सा अंतर लगता है, थोड़ा सा क्या बहुत ज़्यादा अंतर लगता है। तो मैं हमेशा छिलका वाला दाल को ही प्रिपरेशन देती हूँ कि छिलका वाला दाल को ही भिंगाइए और फिर उसको अच्छे तरीके से धुल के पीस लीजिए। और मैं भी थोड़ी देर के लिए बगिया में आ गई थी क्योंकि आज मेरा मूड था कि अगर मैं बड़ा बना रही हूँ तो एकदम देहाती देहाती नहीं, एकदम देसी स्टाइल बोला जाए, देसी स्टाइल में कुछ चटनी बना लूँ। तो ये लहसुन की पत्ती है, टमाटर है, धनिया पत्ती है, पुदीना है और मिर्ची है। मिर्ची तो मैंने घर से लिया क्योंकि बगिया में नहीं थी और बाकी सारी चीज़ मैंने अपने छोटी सी बगिया से लिया जो आप लोग को कई बार दिखा चुकी हूँ कि छोटा सा बगिया लगा के रखे हैं सामने में तो उसमें कुछ कुछ चीज़ें हम लोग को ज़रूरत की मिल जाती हैं। तो अभी हम यहाँ पे ये छोटा सा बगिया है दिखा रही थी। अच्छे से नहीं दिखा पाई थी।
हाँ नमक डाल लीजिए।
तो फिर यहाँ पे मैंने सिल में ही चटनी को पिसवाया। माँ बोली कि मैं खुद पीस दूँगी तो माँ ही पीस रही थी बैठे बैठे। तो इसमें पहले ले ली थी टमाटर, हरी मिर्च, हरा धनिया, हरा लहसुन और फिर इसकी चटनी बन जाएगी। और उसके बाद जो पुदीना है, पुदीना के साथ पुदीना, हरी मिर्च और लहसुन की पत्ती की चटनी बनेगी।
खाली भड़काने का काम करती है चाची। मेरे से जवाब सुनती है इसलिए मेरे को नहीं टोकती।
तो दोनों में नमक ऐड करेंगे और उसमें पुदीना ऐड करेंगे तो धनिया पत्ती और टमाटर स्किप कर देंगे। तो ये देखिए टमाटर की चटनी बन के रेडी हो गई और जो ज़्यादा डार्क ग्रीन दिख रहा है वो पुदीने की चटनी है। उसमें मैंने सिर्फ पुदीना और लहसुन की पत्ती और हरी मिर्च को ऐड किया है। अब थोड़ा सा उसमें नींबू ऐड कर देंगे तो उसका टेस्ट बढ़ जाएगा। और ये टमाटर वाली चटनी है, नॉर्मल जो बनती है, लेकिन सील में बनने की वजह से ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रही है।
और ये मेरा दही है जो मैंने आप लोग को दिखाया था कि उस दिन जम के रेडी हो गई थी, दही का जमावन डाला था तो वो बन के रेडी हो गई थी। तो इंशाअल्लाह दही बड़ा बनाएँगे और आप लोग के साथ रेसिपी शेयर करेंगे। तो जब दही बड़ा बनाएँगे तो आप लोग के साथ रेसिपी शेयर करेंगे। मैं यहाँ पे दही दिखा रही थी कि मेरा दही बहुत ज़्यादा अच्छा जमा था मतलब बहुत गाढ़ा दही जमा था। और माँ यहाँ पे बोली कि आज सिल में पीसेंगे मतलब उड़द की दाल को सिल में पीस के बड़ा बनाएँगे तो बहुत टेस्टी लगेगा, इसलिए हम लोगों ने उड़द की दाल को सिल पे पीसा और फिर उसका बड़ा बनाया। तो पहले मैं जो चावल भिंगा के रखी थी तो उसका मुझे रोटी बनाना था तो उसको इस तरीके से मैं पीस के रख लूँगी। और मैं आप लोग को बता दूँ, मैं दो से तीन घंटे में अपना किचन का पूरा काम फिनिश कर लेती हूँ। चावल, दाल, सब्ज़ी और जो इफ्तारी है सब बना के मेरा दो से तीन घंटे में रेडी हो जाता है। उधर इंडक्शन में मेरा चावल चढ़ा हुआ है, चावल, दाल ये सब बनते रहता है और उसके साथ साथ मेरा ये प्रिपरेशन चलते रहता है। और कभी कभी प्रिपरेशन पहले चलता है और चावल दाल लास्ट में चढ़ता है। लेकिन यह है कि इंशाअल्लाह मतलब ये कहा जाए कि अल्लाह का शुक्र है कि इफ्तार करते करते तक मेरा पूरा बन के रेडी हो चुका रहता है। तो यहाँ पे मैंने चावल को अच्छे तरीके से पीस लिया है और उसमें नमक ऐड करके छोड़ दिया है। ये देखिए, नमक को ऐड कर दूँगी और फिर इसको छोड़ दूँगी। तो आज बनेगा इसका रोटी, छिलका रोटी, जो इसका वीडियो मैंने आप लोग को यूट्यूब पे पहले भी दे चुका है कि छिलका रोटी कैसे बनाना है तो ये वही बनेगा। तो चावल को पीस के उसमें नमक मिला के ऐड करके मैं इसको यहाँ पे रख दूँगी। माँ का मूड है आज चूल्हा में बनाने का छिलका रोटी तो बाहर चूल्हा में छिलका रोटी बन जाएगा तो एक काम कम करना पड़ेगा। और ये उड़द दाल है, आधा उड़द दाल को मैंने पीसा है क्योंकि आधा उड़द दाल का मैं बड़ा बनाने वाली हूँ और आधा उड़द दाल का मैं दही बड़ा बनाऊँगी। तो मैं कभी भी बड़ा बनाती हूँ तो उसमें चावल का आटा या सूजी ज़रूर ऐड करती हूँ तो आप लोग भी इस चीज़ को याद रखिए। कभी भी अगर बड़ा बनाइए तो उसमें या तो चावल का आटा या तो सूजी ज़रूर ऐड कीजिए। यहाँ पे प्याज, हरी मिर्च, अदरक और धनिया पत्ती मैंने ले लिया है। बड़ा में मैं यही चीज़ यूज करती हूँ, अदरक घिसा हुआ। मैं जब भी बड़ा बनाने की कोशिश करती हूँ तो जब भी बड़ा बनाने की तैयारी करती हूँ तो कोशिश करती हूँ कि मैं उसमें मतलब सूजी सूजी डाल दूँ या तो पिसा हुआ चावल का आटा डाल दूँ। ये दोनों डालने से बड़ा जो है थोड़ा क्रिस्पी बनता है। और उसके बाद नमक, घिसा हुआ अदरक, हरी मिर्च और प्याज। इसके अलावा आपको उसमें कुछ भी नहीं डालना है। खा के देखिएगा, बना के देखिएगा इस तरीके से एक बार बड़ा को, बड़ा बहुत टेस्टी बनता है। और इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर दीजिए और मिक्स करने के बाद फिर थोड़ी देर के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ दीजिए, क्योंकि सूजी का आटा, सूजी हो गया या चावल का आटा हो गया, थोड़ा सा फूलने में वो टाइम लेता है। तो कम से कम दस से पंद्रह मिनट, बीस मिनट तक तो आप इसको ज़रूर छोड़ दीजिए फेंट फाट के और फिर इस तरीके से ढक के रख दीजिए और उसके बाद यहाँ पे फिर बड़ा बनाने की हम लोग तैयारी करते हैं। तो बड़ा बनाने के लिए मैंने तेल ले लिया था, तेल अच्छी तरीके से गर्म हो गया था और पानी पानी को मैं हाथ पे लगाती हूँ और छोटी छोटी लोई को उठा के अपने हैंड पे रख, हाथ पे रखती हूँ और इस तरीके से उसमें होल बनाती हूँ और फिर मैं बड़ा को डाल देती हूँ। तो एकदम ईजी है बड़ा बनाना, बहुत से लोग प्रॉब्लम होता था कि बड़ा कैसे बनाते हैं और कैसे वो होल होता है बीच में, तो एकदम ईजी है बना के देखिएगा इस तरीके से। और बहुत से लोग चाय छन्नी से भी बनाते हैं, तो मैं आपको चाय छन्नी से भी बना के दिखाऊंगी कि किस तरीके से बड़ा चाय छन्नी से बनता है। देखिए एकदम दुकान जैसा क्रिस्पी बड़ा रेडी हो चुका है बन के।
मैं तो खाते टाइम आप लोग को नहीं दिखा पाई, वरना दिखाती बहुत टेस्टी बना था, क्योंकि एकदम सिंपल रेसिपी है, बहुत साधारण सी रेसिपी। इस पर पानी लगाना है चाय की छन्नी पे और इस तरीके से इस पर बड़ा को रखना है और फिर उंगली से इस तरीके से होल कर देना है। इस तरीके से भी बड़ा बहुत अच्छा बनता है। तो बहुत से लोग ऐसे भी बनाते हैं, लेकिन मैं नहीं, मैं कोशिश कर, मेरा हाथ का वाला जो स्पीड है वो बहुत अच्छा चलता है तो मैं हमेशा बड़ा को इस तरीके से ही बनाने की कोशिश करती हूँ और इस तरीके से इसको फिर चपटा कर लीजिए। आपको मोटा पसंद है तो मोटा, चपटा पसंद है तो चपटा और फिर फाइनली इसको अच्छी तरीके से डार्क ब्राउन कर लीजिए, क्योंकि थोड़ा सा बड़ा जो है वो सुनहरा कलर में ही अच्छा लगता है, वाइट वाइट बड़ा अच्छा नहीं लगता है। और जो आप इसमें चावल का आटा और सूजी का आटा डालते हैं ना, या तो सूजी या तो चावल का आटा डालते हैं, उससे क्या होता है कि बड़ा एकदम क्रिस्पी हो जाता है। तो मसाला बड़ा बहुत टेस्टी बना था, सबको बहुत पसंद आया था, सबने बहुत अच्छे से खाया। और जो इसके साथ हम लोगों ने हरी चटनी सर्व की थी वो तो और अच्छा लग रहा था। तो ताज़ा ताज़ा बड़ा मिल गया, हरी चटनी मिल गई। देखिए फाइनली मेरा बड़ा बन के रेडी हो चुका है। तो आइए आप लोग भी इफ्तार में आप लोग का भी इस्तकबाल है हमारे दस्तरखान पर। और अब मैं इधर साइड में यहाँ पर मैं तैयारी कर रही थी फ्रूट सैलेड की। फ्रूट सैलेड के लिए मैंने ले लिया था एप्पल, उसके बाद मैंने ले लिया था ऑरेंज ऑरेंज के बाद ले लिया था अनार अनार के बाद इसमें और भी कुछ डाल सकते हैं आप, जैसे मैंने डाल दिया था कटा हुआ अंगूर। आप अंगूर को खड़े भी डाल सकते हैं, कट करके भी डाल सकते हैं, पपीता, तरबूज, जो भी आपके पास फ्रूट्स अवेलेबल हैं आप वही डालिए और बना लीजिए। तो मेरे बच्चों को इस तरीके का फ्रूट चाट पसंद है, इसलिए मैंने उसमें और तरबूज को और पपीता को ऐड नहीं किया। अब इसमें डालना है नमक और नींबू, जो मैं लास्ट में डालूँगी। उसके बाद मैं यहाँ पे फ्रूट्स का जो मेरा फ्रूट का जो मेरा ट्रे है उसको भी रेडी कर लूँगी, क्योंकि मेरे यहाँ अलग से फ्रूट भी खाए जाते हैं और फ्रूट सैलेड भी मैंने बना दिया था। अब इन सब चीज़ को मैं अच्छी तरीके से फ्रिज में रख दूँगी। और इस तरीके से आप फ्रूट सैलेड बना के खा के देखिएगा अच्छा लगता है। और उसके बाद यहाँ पे मैं चना की तैयारी कर लेती हूँ तो इसके लिए भींगा हुआ चना ले लेते हैं। आज मैं चने को फ्राई नहीं कर रही हूँ, आज मैं कच्चा चना का चाट बना रही हूँ। तो इस तरीके से रमज़ान में ये तो कंपलसरी है, सबके घर बनते हैं और सबके घर मिलते हैं, सबको बहुत पसंद आते हैं। और माउथ भी मतलब फ्रेश लगता है, इसको खाने से उस समय अच्छा लगता है कच्ची कच्ची चीज़ों को। तो यहाँ पे कुछ नहीं करना है, बस आपको चना लेना है, हरा धनिया लेना है, टमाटर लेना है, खीरा लेना है, हरी मिर्च लेना है और प्याज लेना है। इन सब चीज़ को मिक्स करके आप चना का चाट बना सकते हैं और इसमें नमक और नींबू ऐड करना है, जो मैं लास्ट में ऐड करूँगी, क्योंकि अगर अभी से मैंने इसको ऐड करके रख दिया तो फिर ये मतलब पानी छोड़ देगा। तो जब हम स्टार्ट करते हैं उस समय मैं नमक और नींबू को अच्छी तरीके से ये नमक और नींबू को मैं रख दूँगी। जब मुझे ये ज़रूरत लगेगा तब मैं ऐड करूँगी, अभी ऐड नहीं करूँगी। और इस तरीके से सब चीज़ों का प्रिपरेशन करके मैं फ्रिज में रख देती हूँ। फ्रिज में रखने से क्या है कि इन सब चीज़ों, ये सब चीज़ें ख़राब नहीं होती हैं। और कुछ मैं नॉर्मल सैलेड बना लेती हूँ, क्योंकि अगर किसी को खाना होगा तो फिर जितनी चीज़ें मैंने कट की थी सबको मिक्स करके इस तरीके से रख दूँगी। जिन्हें रोटी से या चावल से सैलेड खाना होगा तो वो इस सैलेड को खा लेंगे। अब चलते हैं इसको फ्रिज में रखते हैं। फ्रिज में रखने के बाद इसको अब हम छोड़ देंगे फ्रिज में। हमारा सैलेड, सलाद, चना चाट ये सब चीज़ें फ्रिज में रख गया है और इन सब चीज़ों पे मक्खी मच्छर लगने का भी टेंशन ख़त्म हो गया और इसका कलर चेंज होने का भी टेंशन ख़त्म, क्योंकि आधे से एक घंटे पहले भी आप फ्रूट कट करेंगे तो वो इसी तरीके का दिखेगा। अब हम रेडी करते हैं यहाँ पे शरबत। आज हम लोग शरबत में बना रहे हैं, नॉर्मल नींबू का शरबत बना रहे हैं। तो मैं नॉर्मल नींबू के शरबत में हल्का सा काला नमक डालना पसंद करती हूँ। मैंने लिया था शक्कर और काला नमक और उसके बाद हम यहाँ पे ले लेंगे नींबू।
तो उसके बाद हम यहाँ पे नींबू ऐड कर देंगे। नींबू को भी अच्छे तरीके से ऐड कर देंगे और मैं पहले से इसलिए बना के रख रही हूँ शरबत को क्योंकि शक्कर घुलने में टाइम लगता है तो मैं अपना कुछ कुछ काम भी करते रहूँगी और इसको साथ साथ में हिलाती भी रहूँगी। तो इससे क्या है कि हमारा जो नींबू पानी है, शरबत है, वो नींबू का रेडी हो जाएगा और इस तरीके से गिलास में ही मैं बनाती हूँ। उसके बाद लास्ट में मैं इसको जग में ऐड कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैं निकाल, अब तैयारी करना शुरू कर दी थी। तो सबसे जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ होती है खजूर खजूर ही सबसे सुन्नत चीज़ होती है रोज़ा खोलने के लिए। तो मैंने वो रख लिया, पानी रख लिया, उसके बाद हम यूज़ करते हैं शरबत तो मैंने शरबत रख लिया, शरबत भी हमारा रेडी हो गया। तो टर्न बाई टर्न दिखाते हैं कैसे कैसे हम <laughs> ऐड करते हैं। तो पहले शरबत खजूर हो गया, फिर पानी, फिर शरबत, उसके बाद हम यहाँ पे सर्व कर लेंगे खीर, जो मैंने खीर बनाई थी, खीर की भी वीडियो आप लोग को दिखाऊँगी कि मैं खीर कैसे बनाई थी। सॉरी, शायद सर्व की वीडियो पहले आ गई है और रेसिपी वीडियो पीछे है। तो मैं यहाँ पे खीर को भी सर्व कर देती हूँ, उसमें हल्का सा बादाम लगा दी थी। उसके बाद मैं यहाँ पे निकाल ली थी अपना फ्रूट सैलेड वगैरह। उसके बाद चना जो रेडी हो चुका था, सब चीज़ धीरे धीरे निकाल रही थी। फिर मेरा फ्रूट्स वगैरह आ गए थे और खीरा भी मैंने एक कट करके रख दिया था क्योंकि घर में कुछ लोगों को पसंद है इस तरीके से खीरा खाने, खाना। तो उन लोगों के लिए मैंने खीरा भी निकाल दिया था सबके लिए, जिनको पसंद होगा खीरा वो खीरा खा लेंगे, जिनको पसंद होगा केला वो केला खा लेंगे और जिनको मिक्स सैलेड पसंद होगा तो मिक्स सैलेड भी है। फिर उसके बाद यहाँ पे हमारा जो चटनी है वो भी तैयार था, आप लोग को दिखा चुके थे चटनी भी। और नमक वगैरह हम बाद में ऐड करेंगे लास्ट में। और मैं टेबल पे लगा रही थी क्योंकि फिर फलक आएगी और सबको उठा उठा के ले जाएगी, उसका यही काम रहता है, दस्तरखान लगाना और दस्तरखान सजाना फलक का ही काम रहता है। तो वो बहुत एक्साइटेड भी रहती है। तो मैं यहाँ पे सब चीज़ों को रेडी कर देती हूँ, फिर फलक उठा के ले जाती है। और यहाँ पे मेरा खीर भी चढ़ा हुआ था, मैं शायद वीडियो आगे पीछे हो गया, खीर चढ़ा हुआ था यहाँ पे। तो खीर को मैं कैसे बनाई थी उसको दिखा देती हूँ। खीर को मैंने कुछ भी नहीं किया था, बस दूध चढ़ाया, दूध में हल्का सा शक्कर डाल दिया। शक्कर अगर आपके मिक्स जो रेडीमेड खीर आती है उसको बना रहे हो तो शक्कर ऐड नहीं करना पड़ेगा। मेरे से मिस्टेक हो गया था कि मैं रेडीमेड खीर बना रही थी, भैया मुझे सऊदी से दिए थे। इसका वीडियो मैं आप लोग को पहले भी दिखा चुकी थी कि भैया से मिला था मुझे ये, लेकिन मैं बना के खा नहीं पाई थी और अब रमज़ान के लिए स्पेशली रखी थी। तो अभी रमज़ान था तो मैं बना के खाने वाली थी। तो फिर कुछ नहीं करना है, बस हल्का सा इस तरीके से इसको लेना है और उसको फिर ऐड कर देना। इसमें शक्कर भी मिला हुआ था, पिस्ता भी मिला हुआ था, इलायची पाउडर वगैरह भी मिला हुआ था, कुछ भी नहीं करना था, सिर्फ दूध को गर्म करिए और उसमें इसको डालिए और कुछ देर पकाने के बाद सर्व कर दीजिए। और उसके बाद फिर हमारा खीर भी यहाँ पे रेडी हो चुका था। रेडी इसको चलाना था कंटिन्यू, मैं चला नहीं पाई थी तो बीच बीच में थोड़ा सा थिकी थिकी सा हो गया था। तो माँ फिर इसको ए, मतलब सफ माँ उसको निकाल के उसका जो थिकी थिकी है उसको कम कर रही थी, चम्मच से उसको मैश कर रही थी अच्छी तरीके से। उसके बाद फिर रेडी कर रहे थे हम लोग अपना किचन का जो भी काम था, अब धीरे धीरे सब चीज़ फिनिश हो चुका था और दो से तीन घंटे लगते हैं किचन में मुझे और मैं साथ साथ में बाकी सब काम भी करती जाती हूँ। और ये मेरा दस्तरखान है जो लगकर तैयार हो चुका है। देख लीजिए, खजूर रखा है, चटनी, सैलेड बड़ा यहाँ पे खोआ रखा हुआ है, फलक को खोआ पसंद है, यहाँ पे कलेजी रखा हुआ है। ये गोश्त बना था थोड़ा सा क्योंकि हस्बैंड को कलेजी नहीं पसंद है और ये कलेजी है। फिर खीर है, सैलेड है, पराठा है, रोटी है, जो चावल का आटा मैंने पीस, चावल को पीसा था उसका छिलका रोटी बना था तो वो रोटी है। तो वो बाहर चूल्हे में बना था तो उसका वीडियो मैं आप लोग को नहीं दिखा पाई क्योंकि मैंने नहीं बनाया था, माँ बना रही थी बाहर। और इस तरीके से हमारा दस्तरखान माशाल्लाह तैयार हो चुका है। आपका भी इस्तकबाल है हमारे दस्तरखान पे, आप भी आइए और हमारे साथ रोज़ा खोलिए, आप भी शरीक होइए। और कैसा लगा आज का वीडियो आप लोग को हम लोग का ज़रूर बताइएगा। हम लोग <laughs> आप लोग के लिए बहुत मेहनत से वीडियो लेके आते
नहीं गोश्त को इसको गरम में गरम।
गरम गरम इधर अभी गरम गरम लेके आए हैं। ढक रहे हैं। आज जल्दी बना के रेडी हो गई हूँ क्योंकि आप लोग के साथ वीडियो शेयर करना था, वरना हस्बैंड बैठ जाते हैं तो फिर वीडियो शेयर नहीं कर पाती हूँ, ना वीडियो बना पाती हूँ, बच्चे सब रेडी हैं।
भी हम दस्तरखान लगा के तैयार होते हैं तो सबसे ज़्यादा खुश होती है इनाया और अल्फ़ी। अल्फ़ी तो फ़र्स्ट मतलब उसका सेकंड रोज़ा था बट उसका ध्यान आने के बाद का फ़र्स्ट रोज़ा था। तो मैं यहाँ पे नींबू वगैरह सब ऐड कर रही थी, नींबू नमक जो मैंने बताया कि मैं लास्ट में टचअप देती हूँ नींबू और नमक को, क्योंकि पहले से डालने से उसका टेस्ट ख़राब हो जाता है। और वहाँ पे मैंने अलग से थाली निकाल कर रखा हुआ है, बगल में बड़ी मम्मी है, चाची है, उनको देना रहता है, मतलब पहुँचाते हैं हम लोग जो भी बनाए रहते हैं वो अपनी इफ्तारी उनके साथ भी शेयर करते हैं। और उसके बाद सबसे मुश्किल काम है ये बर्तन धुलना। रोज़े में सबसे अच्छा काम लगता है इफ्तार करना और सबसे गुस्सा वाला जो काम लगता है, बोरिंग काम वो है बर्तन धुलना। और मैंने वीडियो बनाई और जैसे ही रूम में आई जैसे मुझे एक कमेंट आया था, कमेंट क्या आया था, मेरी एक सिस्टर है, कज़न है, वो उसने स्टेटस लगाया था कि बर्तन धुलते समय पूरा गुस्सा नहीं निकालना चाहिए वरना पूरा रोज़ा जो है हमारा, अब क्या बोलूँ, क्या स्टेटस लगाई थी वो, <laughs> लेकिन इसी से रिलेटेड लगाई थी। खैर कोई बात नहीं, काम है तो करना तो पड़ेगा ही, लेकिन आप लोग को बताना था इसलिए बता दी। तो thank you watch for my video, bye bye, अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखिएगा, नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिएगा। और आज की वीडियो आप लोग को कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। बहुत मेहनत से।